मंत्री परिशत के मेरे साथ ही सिमान अरून जेटली जी, निर्मला जी, जैन सीना जी, अफस्तित सबे महनुभाव हम बच्पन से सुनते आये थे सोने पे सुहागा देकि अब तक समझ नहीं आये था कि सोने पे सुहागा होता क्या है आज हमारे वित्तमंत्री जीन हमें समझा दिया सोने पर सुहागा क्या होता है देश के लिए योजना सच्चे अर्थ में सोने पे सुहागा इस भाव को चरितार्थ करती है और हम ऐसे गरीब देश हैं जिसके पास 20,000 टन्स होना यहीं पड़ा है और शायद हमारी गरीबी का कारण भी यही है कि 20,000 टन्स होना पड़ा हुआ है और इसलिए भारत को गरीब रहने का कोई कारण नहीं है कोई कारण नहीं है कोई लोजिक यह नहीं समझा पा रहा है कि हमें गरीब क्यों रहना चाहिए अगर हम थोड़ी कोशिश करें सही दिशा में कोशिश करें तो हम पर जो यह टैग लगा है उस टैग से मुक्तिप आ सकते हैं और उस करास्ते का एक महत्वपूर्ण एहम कदम आज है यह गोल्ड समंदी धिन भिन योजना है अब मैं बच्पन से सुनता आया था लोगों से कि आधीर आपको काम आता है सोना रखो आधीर आपको काम आता है कभी जरूत पढ़ जाए तो काम आ जाएगा लेकिन मैंने सेक्ड़ों लोगों को पूछा कि कभी आपकी जिन्द्गी में ऐसी नोवत आई है क्या मुझे अभी तक कोई मिला नहीं जिसको आधीर आत उसका उपयोग हुआ हो लेकिन मनोवज्ञानी कृप से उसके दिमाग में फीट है कि ये रखो कभी आधीर आत काम आ जाएगा और ये ये जो हमारे बने बनाए कुछ विचार ने घर कर लिया है उसमें से समाज को भार लाना ये आसान काम नहीं है आप समझा करके कितने ही पड़े लखे व्यक्ति को भी कहोगे छोड़ो आसान नहीं है इवन दिवजवर वैंक के गवरनर को भी अपनी पत्नी कुछ मांगी ये तो गोड़ लागा ही पड़ेगा जबकि वूटका अर्थशास्त्र गोड़ के सब्द में अलग होगा लेकिन ग्रह सास्त्र अलग होगा तो ये जो अवस्ता है उस अवस्ता में कोई न कोई इनोवेटिव क्रियेटिव हमने व्यवस्ता है विक्षित करनी पड़ेगी दूसरी एक सोच बनी हुई है हमारे देश में एक ऐसा प्रस्थान है दुनिया में कि भारत में महिलाओं के पास कुछ होता नहीं है मकान है तो पती के नाम पे पिता के नाम पे गाड़ी है तो पती या बेटे के नाम पे खेत है तो पती महिला के पास लेकिन बारी किसे देखेंगे तो सोना एक होता है जो महला की ताकत का विश्य होता है यह ऐसे बनी हुई वबस्ता नहीं है कोई शर्ब एक सामाजी की वबस्ता का बहुत बड़ा ताकत वर हिस्सा रहा है जो विमेन इम्पावर्मेंट का बहुत बड़ा पहलू है उसके नाम पर मकान नहीं होगा लेकिन उसके पास यह संपत्ति उसके मालिकी की होती है और परिवार भी इसको question नहीं करते हैं बेटे भी question नहीं करते हैं यह जो हमारा सौंसकार का एक उत्तम पहलू भी है जिसने women empowerment के लिए एक ऐसा सामाजिक जीवन में व्यवस्ता विक्षित की and with the help of gold यह हमारा structure विक्षित हुआ है तो उसको बरकरार भी रखना है हमारी माताएं बहने उनकी अंदर जो सुरक्षा का भाव है यह बरकरार रहना चाहिए हम इस कीम में यह विश्वास अगर पहुचाते हैं तो शायद इसकी सबसे ज़्यादा सभलता का कारण महिलाए बनेगी दूसरा हमने देखा होगा हमारी यहां संपन परिवारों के फैमिली डॉक्टर होते है इवन मद्यंबर परिवार के भी फैमिली डॉक्टर होते हैं लेकिन निम्न मद्यंबर गरीब परिवार के फैमिली डॉक्टर नहीं होते हैं लेकिन हमारे देश में हर परिवार का फैमिली डॉक्टर होता है कितना बड़ा विश्वास होता है तीन तीन चार चार पीड़ी से वो सोनार यान वो अमेरिका में रहना गया होगा लेकिन अपने गाओं का सोनार है उसी को ढूंडे का भाई देखो मैं भेजता हूं जारे यह कर देना है यह विश्वसनेता बहुत बड़ी यह सद्यों की तपस्या से बनती है उस ताकत को भी हमें पहचान ना होगा और इसलिए जब योजना के विशे में मेरे से चर्चा हो रही थी तो सिमान दास को मैं कह रहा था कि जो गाओं के छोटे-छोटे गोड़ स्मीट है वे हमारे इजन कैसे बन सकते हैं एक समय ऐसा था 1968 गोड़ स्मीट सरकार का सबसे बड़ा दुश्वन बना हुआ था मैं गुजरात के पार्टन नाम के एक शहर में बच्पन में कुछ समय बिताया था तो जिस गली में मैं रहता था वो सोनी की गली थी वहाँ एक सज्जन थे उनका एक कारकम रहता था सुबे अखबार आता था वो सिगरेट जलाते थे और अखबार में जहां भी मुराजिबाय का फोटू हो तो उसको जलाते थे इतना गुसा इतना गुसा वो करते थे क्योंको लगता था भई हमारा तो सारी रोजी रुटी चली गए हम इस योजान के द्वारा ऐसी कैसी विवस्ता विक्सित करें ताकि हम उसको फिर से एक बार एंपावर करें वो हमारा इस प्रोफेशन के एजेंट कैसे बने क्योंकि उसका विस्वास है मैं किसी के लिए बुरा ही नहीं कर रहा हूं लेकिन बैंक से ज़्यादा उसको अपने गाउं के सोनार तो बरुसा है वो बड़े से बड़े ज्वेलरी के शोरूम में जाएगा लाने के बाद अपने सोनार के याजर चेक कर ले भई कितना ही बड़ा शोरूम होगा हमारे मेहुल बायां बैटे हैं लेकिन वो जाएगा जाएगा अपने सोनार के याजर चेक करो बे ले तो आया हूँ यह एक हमारी स्विवस्था की बहुत बड़ी कड़ी बन सकती है और यह एक स्ट्रक्चर और अल्रेडी अविलिबल है हम उनको गोल्ड बॉन के लिए किस प्रकार से प्रेजित कर सकते हैं उनको कैसे विस्वाद दिला सकते हैं हम एक डिसेंटलाइज मेकनिजम कर से डेवल जना बजेट में आएं और इतने कम समय में यह लागू हो जाए और टार्गेट ताइक यह दंतरस के पहले क्योंकि भारत में शादी में सोने का जितना महत्वा है उसे ज्यादा धंतरस पर है और सबसे ज्यादा इंपोर्ट इनी दिनों में हुआ होगा क्योंकि लोगों को अब बहुत बड़ा मार्केट खुलने वाला है तो हमको अब यह देखिए एक हजार टन सोना है हर वर समय कोड़ करते हैं और यह इतनी बड़ी शक्ति हमारी अगर बिना उत्योंकि पड़ी रहे हैं किसे ने कोई बहुत बड़ा जलाशे बनाया हो बैम बनाया हो अर्बों खरबोर के खर्च किये हो लेकिन अगर कैनाल नेटवर्क नहीं हो और किसाने पर पहुंचेगा नहीं तो क्या करना उसको यह हमारे 20,000 टन सोने की यह हाल है जी हमें इसको राष्ट की शक्ति में परिवर्तित करना है और समाजिक सुरक्षा में अधिक बलवान बनाना है इस इसके एक पहलू नहीं संबब होगा यह सामाजिक सुरक्षा का उसका जो पहलू है उसको हमें और स्टेंजन करना है और रास्त्रें विकास के आत्रा में वह बहुत बड़ा रोल प्ले कर सके इस परकार कामने विश्वाज जताना है विकनिजम बनाना है आज एक चिंता तो लोकों के रहती है कि भाई कहां रखे 15 दिन बाहर जाना है तो सब रखे कहां रिस्तेदार के यहां भी रखे कि क्या रखे कैसा उसको मन में चिंता रहती है यह सुरक्षा का सबसे बड़ा टेंशन साया वह इस विज़ना से मिट जाता है कि उसको विश्वाद बन जाता है यहां मेरा पैसा सुरक्षी है कभी कभार व्यक्ति गोल्ड में इसलिए करता है भी रूपिय के थेले कहां रखेंगे इतनी च्योटी जगा में गोल्ड आ जाएगा तो इतने बड़े थेले बारा रूपेज तो हम जानते हैं वह क्या होता है सब लेकिन अगर आज वो उसके पास बॉंड आ गया तो अपना चार कागज रखने चोर भी आएगा धार नहीं लगाएगा वो कहेगा यह कागज को ले जाना है तो नहीं ले जाना है यह तो बिकार है यानि सुरक्षा की अर्टी और यह वो बेज भी सकता है सोना अधीरात को भी का होगो मुझे पता नहीं है लेकिन मैं विश्वास से कहता हूँ एक गोल्ड बॉंड जरुवत पढ़ने पर आधीरात को भी सकता है कहीं अस्पदाल में जाना पड़ा ऑप्रेशन करना पड़ा है डॉक्टर कहता है पहले पैसे लाओ गोल्ड सोने में नहीं है एक प्लस पॉइंट है हम इन चीजों को बड़ा अर्टिकलेट करके लोगों के साथ कैसे पहुंचाए है उसी प्रकार से हमारा जो यह जमा जमा है ऐसा ही गोल्ड पढ़ा हुआ है बैंक में आएगा और लंबे समय के लिए आएगा तो ज्वैलरी के लिए चला जाएका ऊंटा हुए जेलरी के लिए चला जाएगा तो पूलेटि के लोगों को आपकार से गोल्ड सरलता से मिलेगा उनके सामने को प्रकेर के बिजने से जुड़े हुए लोग है क्योंकि हम दुनिया का सबसे बड़े गोल्ड कंजुमर है अभी मुझे कल को रिपोर्ट बता रहा था कि हमने चाइना को भी इस पे पीछे शोड़ दिया अगर इतना हम तेजी से यह कर रहे हैं तो यह वबस्ता में हम भडलाव ला सकते हैं कि मंतली मोनिटरिंग करकर के हम टार्गेट कर सकते हैं कि इस मन्त घरों का गोल्ड बैंक में आएगा और उतनी मात्रा में बहार से आना कम होगा हैं ये हम कि ओनलाइन मोनिटरिंग मड़्फा अदो है कि तो साथ हम कि इस सारे नहीं व्यागसा को एक सच्पुच में ःष्ट में जो suck इसके साथ एक राष्ट्रिय स्वाभिमान का भी शेवी है क्या कानण है कि हम अभी विदेशी मारके से सोना और आज भी पूछते हैं आचा अब वह मारका है पुझे तो नाम वाम याद नहीं कि मेरा को दुम्या से लेना दरा है नहीं लेकिन सुनते आए हैं अब वह इसका उस पर बरोसा है क्या यह हमने ब्रांड और अब हमने और घर करना चाहिए हम अब विदेशी मारका वाला बाजार में हम फुदी नहीं देंगे हम जबलेजी में होंगे हम गोल्ड बैचली वाले लोग होंगे अम नहीं करेंगे ए ठीक है कि अभी इस धंतरस्तों साइ सोना खरीदना है उनको कुछ जगा पे तो मिली जाएगा लेकिन आगे चल करके है रहता लेकिन एक राष्ट्रिय स्वाभिमान से जुड़ना चाहिए और हमने इसको बल देना चाहिए और इतने कम समय में बित्मंत्री और उनकी प्रिटीम ने पूरी स्कीम को वर्काउट किय इसको लांच किया टेक्नोलोजी भी इसमें है और मैनुफेक्चरिंग भी है सारी विवस्ताइं नहीं सिरे से करनी पड़ी है लेकिन सारी विवस्ताइं की और मैं जब इस कोईन को देखा शायद मैंने अपनी रूपिये बगरे पर जो गांधी जी देखे हैं इसमें बहुत बढ़िया उनका चित ने निकला है गांधी जिसने भी इसका आर्ट वर्क किया है उसको मैं बदाई देता है इतना याने एक फिलिंग आता है कोई आप देखेंगे तो ध्यान में आएगा बहुत अच्छा आर्ट वर्क किया है याने इसके लिए मेरा इस वभाव है इन चीजों में मेरी रूची होने के गांड़ धराग प्रकारते देखता रहता हूं लेकिन मैं बदाई देता हूं पुरी टीम को अरूंची को विश्यस बदाई देता हूं और देश वाच्चों को सुबकामनाई देता हूं कि धंते रसके इस पामन परवसे दिवाली की शुबकामनाओं के साथ भारत स्वनी म्यूग के आगे बढ़ें और आपका 20,000 सोना भारत के स्वनी म्यूग की और ज छोड़े और सोने पर स्वागा उसका फाइदा वो भी उठाए यही मेरी अपेक्षा और शुबकामनाई धन्यवाद